नमस्कार एक मुद्दा दस बाते में आपका स्वागत है आज का मुद्दा है टीपू सुल्तान से जुड़ी हुए विवाद और जानकारी अचानक करनाटक की कॉंगरेस सरकार को क्या सूजा कि उन्होंने टीपू सुल्तान की जहनती मराने की ठान दी आज के पहले तो इस देश में कभी टीपू सुल्तान की जहनती नहीं मनाई गई थी दिक्कत ये है कि एक पक्ष ये मानता है कि टीपू सुल्तान एक ऐसा बाहद दूर राजा था जिसने अंग्रेजों को लुना को चने चपवा जी दूसरे पक्ष का मानना ये है कि टीपू सुल्तान एक क्रूर आज़ताई राजा था जिसने हिंदूों पर भी जबरदा सत्याचार किये और इसायों को भी उसे बुरी तरीके से प्रताडित किया आज एक मुद्ददस बाते में हम जानने की कोशिश करते हैं कि टीपू सुल्तान आखिर था कौन टीपू सुल्तान का जन 20 नवंबर 1750 को करनाटक के देवना हल्ली यानि यूसुफाबाद में हुआ था टीपू का पूरा नाम सुल्तान फते अली खान शाहाब था टीपू के पिता हैदर अली मैसूर सामराज्य के एक सैनिक थे जो 1761 में मैसूर के शासक बने टीपू का राज्जा विशेक 29 दिसंबर 1782 को हुआ टीपू ने 18 वर्ष की उम्र में अंग्रेजों के विरुद्ध पहला युद्ध जीता था टीपू को शेर मैसूर के नाम से भी जाना जाता था टीपू सुल्तान ने युद्ध में पहली बार रॉकेटोंगा प्रयोग किया जो की 2 किलोमेटर तक मार कर सकते थे रॉकेट चलाने वाले सैनिकों की संख्या लगबग 5000 थी 1780 में हुई एक लड़ाई में टीपू को एक रॉकेट अंग्रेजों की बारूद में जा लगा था और अग्रेज वायुद्ध हार गए थे मैसूर की तीसरी लड़ाई में भी अंग्रेज टीपू को नहीं हरा पाए तो टीपू सुल्तान से संग्रेजों को संधी करना पड़ी जो कि मेंगलो और संधी के नाम से भी जानी जाती है ऐसा कहा जाता है कि 4 मई 1799 को 48 वर्ष की आयू में करनाटक के श्रीरंग पठना में टीपू को धोके संग्रेजों ने मार दिया था पालक्तार किला टीपू का किला नाम से भी मशूर है 1766 में बनाया किला पालक्तार के मद्य भाग में स्थित है ब्रिटेन के एक संग्रहाले में टीपू सुल्तान के अंगूठी भी रखी हुई है जिसके बारे में हाल ही में उत्तरप्रदेश के मंतरी आजम खान ने कहा कि उस पर राम नाम अंकित है लंडन में हुई निलामी में टीपू सुल्तान की तलवार पांच लाक से अधिक पौंड में लिकर किंग विजे मालिया ने खरीदी थी इस तलवार की कांसे की मूट पर बाग का सिर बना हुआ है टीपू सुल्तान पर हिंदू विरोधी होने के आरोप भी लगाये जाते हैं ऐसा कहा जाता है कि लड़ाई के दौरान पकड़े गए सैनिकों को श्रंग पटना भेजा जाता था और उनसे इसलाम कबूल करवाकर पैदल सेना में भर्टी किया जाता था तो टीपू सुल्तान सचमुच मैसूर का एक शेर था या फिर औरंजेब और बाबर की तरह ही एक ऐसा अत्याचारी मुसल्मान राजा जो केवल हिंदूों का कटल करने में भरोसा करता था इसको लेकर इत्यास कारों में भी विवाद है और आज का समाज भी इसको लेकर चर्चा करता रहेगा लेकिर एक बात तरह है कि टीपू सुल्तान ने इत्यास में अपना नाम दर्श करवा रखा है